गाइस इन स्मॉल और क्यूट ब्रीड के कौन दिवाने नहीं हैं क्यूंकि ये डोक्स दिखने में बहुत ही प्यारे होते हैं और ये बहुत ही अच्छे फैमिली डोक्स होते हैं और काफी लोगों के तरह ये डोक्स बहुत ही फेवरेट हैं तो आप में से कितने लोगों को ज जर्मन स्पीड्स पसंद है मुझे एक बार कमेंट्स करके जरूर बताना जिया गाइज आज मंबात करेंगे जर्मन स्पीड्स के बारे में अगर आप लोगों को यह दोट पसंद है तो वीडियो के end तक बने रहना आगे मां आप लोगों को इसकी पूरी इंफोर्मेशन दू German Spits one of the best smallest dog में से एक है. यह dogs बहुत ही intelligent होते हैं, इसलिए ब्रीड बहुत ही famous है. German Spits family dogs होने के साथ साथ बहुत ही बढ़िया worse dogs भी होते हैं. तो अगर आप लोगों के घर में कोई भी इंटर होने की कोशिश करेगा, तो यह आप लोगों को उसी वक्त alert कर देंगे. और इन dogs की सबसे अच्छी बात यह है कि अगर आप लोगों के पास एक small size का apartment है, तो यह उनमें भी easily रह सकते हैं. इन्हें medium size या large size के घरों की जुरूरत बिलकुल भी नहीं है. इन dogs को अपनी family के साथ रहना बहुत ही ज़्यादा पसंद होता है. अगर आप लोग इन्हें घर में अकेला छोड़ते हैं, तो यह रोना स्टार्ट कर देते हैं. तो make sure अगर आप लोग कहीं बाहर जाते हैं, तो ज़्यादा देर तक इन्हें अकेला ना छोड़ें. और German Speeds का long coat होता है, तो आप लोगों को shading के time पे थोड़े बहुत घर में hair देखने को मिल सकते हैं, उससे बचने के लिए आप इन्हें week में 2-3 बार brush जरूर करें, ताकि आप लोगों को ऐसी problem ना face करनी पड़ें. तो दोस्तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले, अगर आप लोग मेरे चैनल पर first time visit कर रहे हैं, तो चैनल को एक बार जरूर सब्सक्राइब कर ले, और साथ में bell का इकन को दबा कर पाए मेरी latest वीडियो की notification सबसे पहले. तो दोस्तो ये जो German Speeds है, ये एक male है और owner ने इसका price काफी reasonable रखा है, वैसे भी आप लोगों को पता है कि ये dogs आप लोगों को 5000 अजारता की मिल जाते हैं, पर owner ने इससे भी थोड़ा कम price रखा है. German Speeds बहुत ही active और energetic dogs होते हैं, और इनकी सबसे अच्छी बात तो ये होती है कि आप लोग इने homemade food पे भी रख सकते हैं, इनके लिए आप लोगों को ज़्यादा expensive food purchase करने की ज़रूरत नहीं है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं इसकी बाकी की information की तरफ, इसकी age, price और location, तो सब अगर आप लोगो को इस location का नहीं पता, तो एक बार Google ज़रूर करें, बाकी आप लोग owner से भी contact कर सकते हैं, owner का contact number मैंने नीचे description में डाल दिया है, तो अगर आप में से कोई भी इसे purchase करने में interested है, तो direct जाकर इसे purchase कर सकते हैं, क्योंकि delivery यहाँ पर available नहीं हो पाएगी, तो अगर फाइनली इसके price के बारें बात की जाए, तो owner ने इसका price 4500 रखा है, तो आप लोगो को quality के हिसाब से इसका price कैसा लगा, मुझे एक बार comments करके जरूर बताना, और दोस्तों अगर आप लोग भी अपने dog की ad मेरे channel पर डलवाना चाहते हैं, या उसे free में add-off कराना चा हो, so thank you so much मेरी वीडियो लास तक देखने के लिए, जल्दी मिलते हैं हमारी एक और न्यू वीडियो में, एक और न्यू डोग के साथ, so तब तक keep watching my videos, and bye bye